असलाम लेकुम एविवान, वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल, आज हम बनानी जा रहे हैं, रेस्टरेंट स्टाइल रोटी सरी चिकन, जो के बहुत ही मसिदार होती है, टेंडर होती है, जूसी होती है, और फुल आफ फ्लेवर होती है, चले हम शुरू करते हैं, सबसे पहल जाएगा, और जब आप इसको मेरिनेट करेंगे, तो अच्छे से स्पाइसे जो हैं, वो अंदर तक इसमें जजब हो जाएंगे, अभी देखे मैने इसको ऐसे काट लिया है, और अंदर इसको जितना भी जितना भी वेस्टिज है, आप इसको सब साफ कर लें, आप ये जो अभी जो स्पाइसे हैं, वो अच्छे से इसके अंदर चली जाएं, अब बस मैने कर लिया है, इसके बाद मैने इसको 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 सॉल्ट इस तरह से स्प्रिंकल किया है, और स्प्रिंकल करने के बाद मैं इसको अच्छे से मल दूँगी, और इसको और मैने इसको लगाया ह वो मैं बाद में लगाँगी उससे पहले मैं इसको चौबेस घंडे के लिए रेफ्रिजरेटर में छोड़ दूँगी ताकि जो नमक और मिर्च है वो इसमें अच्छी तना से मिक्स हो जाए बस अब जब ये इस तरह से अच्छी तना से आप इसको लगा लिए उसके बाद इसको आपने रख देना है ये देखें कितनी अच्छी तरह से इसमें नमक और मिर्च लग चुगा है अब मैं इसको बहुल में डालके फ्रिज में रख दूंगी और फिर मैं दूसरे दिन इसमें और स्पाइसिस एट करूंगी मैं इसके पाइसिस सब्सक्ताइन और नहीं है च्मच में रख लालकाइएनाय इसमें पतुपा सर्थूंग बान शेघ किन इसमें डाल पावडर पाउड़ा अब हैं डालकाईज में जाएगा इसमें एक चम्चा औरिगान पाउडर और उसके बाद इसमें जाएगे दो चम्चे पैपरीका पाउडर के इससे रंग बहुत अच्छा आता है चिकन में और उसके बाद मैं शामिल करूंगी इसमें तीन कश्मीरी लाल मिरच काट के और उसके बाद इसमें जाएग मैं अच्छे से ब्लैंड कर ढूंट अच्छे से ब्लैंड कर दूंगी अब यह जो आपने बहुत आपने लगाना है और इसको भी लगाने के बाद तकरीबन 5-6 घंटे के लिए मेरिनेट करके इसको आपने छोड़ देना है अभी रिखिए इस तरह से मैंने इसको अच्छे से मल लिया है और अब मैं इसको पलटकी इसकी दूसरी साइट पे भी अच्छे से स्पाइसिस लगा दूगी अगर यह सही से नहीं लगाएंगे तो टेस्स इतना अच्छा नहीं आता तो चिकन का जो अपना टेस्स है वो ऐसे भी थोड़ा फीका होता है इसलिए जो इसपाइसिस है उनको अच्छे से लगाना चाहिए अब मैंने लगा दिया है अब मैं इसको 5-6 घंटे के लिए दुबारा मैरिने ने के लिए छोड़ दूगी यह बिकिंग ट्रेय इसमें थोड़ा सा ओई डाल दिया है और इसको इस ट्रेय पे अच्छे से मलके फिर मैं इस पर चिकन रख दूगी और मैंने ओवन जो है प्री हीट पर छोड़ दिया था अब बस मैं इसको ओवन में डाल दूगी और यह तकरिमन 45 मिनट के लिए होगा ब अब मैंने लिया है कपुवायल इसके साइड लाइंस बनाने के लिए और बस यह थोड़ा सा कुमोहल डाल के इसको गरम होने के लिए चोड़ दूगी और बस इसमें मैं अब एट करना है एक चमचा साबुजीरे का और साबुजीरे बस थोड़ा सा गुल्डन हो जाए तो मैं एक कटी हुई प्यास शामिल करूंगी और प्यास को थोड़ा सा गुलाबी होने तक मैं छोड़ दूगी जब थोड़ी सी गुल्डन हो जाएगी उसके बाद मैं इसमें एक कटा हुआ टिमार्टर एक करूंगी टिमार्टर डालने के बाद मैं इसमें शामिल करूंगी मैं में एक चमचा ल olika का का पेस्ट और इसके बाद मैं इसको थोड़ा सा मिक्स कर दूँ और इसके बागी के में उसके बायों सामयचे शामिलिगे इसके बाल एक चमचा बाद भी इसके बाूर मिक्स करेंगे बिया के लिए छोड़ा दूँगी बस टेमार्टर आपने इतने गलाने हैं", कि ये अच्छे से ब्लैंड हो जाए. अभी सब इस बस अब दर शजाए हैं ऐन में अब चावल में और इना मैं फ़री के बासमती राईस एक और इसको अब इंसना पानी डाल के और पकने के लिए छोड़ दें और बस अब इनका पानी खुश्को तो दम पे लगा दें और बस आपकी चामल रेड़ी हैं अच्छा इन चामलों में ज़्यादा इसे साइड नहीं होते हैं क्योंकि सिंपल राइस मनते हैं इस रूटिसरी चिकन के साथ इसके साइड लाइस ही होते हैं और ये चिकन के साथ अच्छा फ्लेवर देते हैं बस अब ये चामल मेरे रेड़ी हो चुके हैं अब मैंने इसमें थोड़ सा ग्रीन कैप सिकम एड़ी ह ताकि इसमें अच्छा सा कलर आते हैं अब मैं बनाने जारी हैं अपनी सेकंड साइड लाइन यह हैं बीग पुटाइटू इनको मैंने थोड़ा सा पहले पानी में बॉइल कर लेना है और यह मैंने बहुते चोटे आलू लिये हैं और इनको सौल डालके में थोड़ा पकने छो अब इसमें मैं शामिल करूंगी थोड़ा सा चॉप कार्लिक इससे बहुत अच्छा फ्लिवर आता है इसमें अब इसमें मैं शामिल करूंगी थोड़ा सा पार्सले और बस पार्सले शामिल करने के बाद इसको मैं थोड़ा सा मिक्स करूंगी और बस मिक्स करने के बाद मैं इसको एर फ्रेर में लगा दूँगी एर फ्रेर में लगा दूँगी फॉर टैन मिनट्स क्योंकि हाफ डन हुए होते हैं इसलिए जल्दी हो जाते हैं अब इसके बाद मैं अपनी थर्ट साइड लाइन बर्डी करूँगी जो कहें गालिक ब्रेड यह भी बहुत अच्छी अब बड़ बटर जो हैं इसको इस पर लगा देना है और लगाने के बद इसको भी ओवन में थोड़ी दिर के लिए छोड़ देना है इसको बहुत अदीर बेक नहीं करना है बस कलर आया तो निकाल लेए चली जी अब हमारी रेडी हो चुकी है यह देखिए कितना सबरतास क यह चिकन और बहुत जादा जूसी बनी है और इसके साथ यह देखे इस तरह से साइड लाइन्स आप बना सकते हैं तो इसका फ्लिवर और भी डबल हो जाता है और अगर अगर आपको मेरी रैसे भी पसंद आही हो तो प्लीज लाइक और शेयर दरूर कीजेगा मेरे चैनल को स जा ई कर तो पसंद का क्विक्था जौस सकते हैं